प्राणेश्वर अक्षरातीत ने हमें परम धाम की जो वाणी दी है अपने स्वरूप की पहचान देने के लिए। आपने अभी कीर्तन सुना, कृपा नित सुंदरवर श्यामा, भले भले सुंदरवर श्याम। आपने कीर्तन में एक जगह पढ़ा है, न मानो ते जय सुख जी ने पूछो अब माहे भागवत। भागवत में कौन बैठा है जिसने भागवत को कहा है? वाणी में कौन बैठा है जिसने वाणी को कहा है? गीता में कौन बैठा है जिसने गीता को कहा है? भावात्मक रूप से ये माना जाता है। तो आप समझिए, वाणी का एक एक कथन किसका कथन है? स्वयं श्री राज जी का। क्योंकि महामती जी क्या कहते हैं कि लाया बैठ हृदय साक्षात, मेरे धाम हृदय में विराजमान होकर स्वयं अक्षरातीत ने इस वाणी को कहा है। परंपराएं बदलती रहती हैं, समाज बदलते रहते हैं, समाज का चिंतन बदलता रहता है, लेकिन सत्य नहीं बदलता। इसलिए ब्रह्मवाणी का कथन को अक्षरातीत का कथन मानकर उसको अंगीकार करना चाहिए। चौपाई के एक एक शब्दों पर ध्यान दीजिए, क्या कहा है? कृपानिध सुंदरवर श्यामा, कृपा का निधान है। श्री मेराज का जो तन पहुंचता है हरिद्वार में, उसकी अवस्था उस समय साठ वर्ष की हो चुकी है, विक्रम संवत सत्रह सौ पैंतीस में। सोलह सौ पचहत्तर में वो तन इस संसार में प्रकट होता है और सत्रह सौ पैंतीस पहुंचते पहुंचते साठ वर्ष की अवस्था हो गई है। सब जानते हैं कि परम धाम में क्या है, सभी किशोर अवस्था में। किशोर अवस्था क्यों कहा गया? क्योंकि सौंदर्य की पराकाष्ठा किशोर अवस्था में ही होती है। पशु पक्षी मनुष्य सभी सबसे अधिक किशोर अवस्था में ही सुंदर लगते हैं। श्याम श्यामा ये दो शब्द हैं। इस चौपाई में भी आप सुन रहे हैं, कृपानित सुंदरवर श्यामा भले भले सुंदरवर श्याम। पहले चरण में भी सुंदरवर शब्द आया है और दूसरे चरण में भी सुंदरवर आया है। पहले में कहा गया सुंदरवर श्यामा, दूसरे में कहा गया सुंदरवर श्याम।
सुंदरवर किसको कहते हैं? जो हमारी आत्मा का अतिशय सुंदर प्रियतम है, वह सुंदरवर है। प्रकाश हिंदुस्तानी में आपने सुना होगा, क्या कहा है? श्याम सुंदरवर छोड़ के संसार सुखी हो सने। यह वही सुंदरवर शब्द है। और वही उस उस विशेषण को लगाकर श्याम के साथ भी जोड़ा जा रहा है, श्यामा के साथ भी जोड़ा जा रहा है। श्याम किसको कहते हैं? आप शब्दकोश में देखेंगे तो श्याम शब्द के लगभग चौदह से अधिक शब्द मिल जाएँगे। श्याम का वास्तविक अर्थ क्या होता है? पहले इस पर ध्यान दीजिए। श्याम का अर्थ श्री कृष्ण भी होता है, श्याम का अर्थ काला भी होता है। श्याम का अर्थ क्या होता है? जिससे अधिक सुंदर कोई ना हो। सौंदर्य की पराकाष्ठा जिसमें है, वही है श्याम। सौंदर्य का रंग जो है, श्याम रंग माना गया है। तो श्याम का अर्थ काला नहीं होता है, जैसा कि लोग समझ बैठे हैं। मैं एक बार कहीं देख रहा था यूट्यूब में, कोई नाटक कर रहे थे, वृंदावन का दृश्य था। इस पता नहीं, इस्कॉन वालों का नहीं था, वृंदावन वालों ने किया था। उसमें एक व्यक्ति को काले रंग से रंग दिया गया था, चेहरा भी काला, हाथ पैर भी काला, और क्या दर्शा दिया कि श्री कृष्ण काले थे। आप सोचिए किस किस प्रसंग में किस शब्द का अर्थ होता है, वो प्रसंग के अनुकूल लिया जाता है। जैसे हम श्यामा जी का श्रृंगार पढ़ते हैं तो क्या कहते हैं, श्याम रंग चढ़ाओ की कंच की। तो श्याम का रंग भूरा भी होता है, श्याम का रंग काला भी होता है, लेकिन श्याम की रंग किसको कहते हैं, इसकी व्याख्या धर्म ग्रंथों में क्या की गई है। जैसे पानी है, पानी होता है श्वेत, लेकिन जब सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो दूर से देखने पर पानी का रंग नीला दिखाई देने लगता है। यमुना जी का जल नीला नहीं होता है, लेकिन नीला दिखाई देता है। उसी तरह से तप्त कंचन वर्ण आभासा श्यामा उच्चते। कंचन वर्ण किसको कहते हैं? सोने को जब सोलह बार तपाएंगे तो सोना अतिशय सुंदर दिख, सोना लाल रंग का दिखने लगता है। कंचन रंग किसको कहते हैं? थम कंचन अति लाल, लालिमा से भरपूर जो स्वरूप हो उसको कंचन रंग कहते हैं। उसी तरह से वह स्वरूप जो अतिशय लाल रंग का हो वह श्याम रंग कहा जाता है, और इससे अधिक सुंदर रंग कोई नहीं होता। जैसे आप कनाडा के लोगों को देखिए जो मूल निवासी हैं, ध्रुव प्रदेश के लोगों को देखिए तो उनका रंग क्या होता है? सफ़ेद रंग। लेकिन वो पूरी तरह से सौंदर्य बोधक नहीं होता। सुंदर होता है, लेकिन वह रंग सबसे अधिक सुंदर होगा यदि उस व्यक्ति को, सफ़ेद रंग वाले व्यक्ति को धूप में खड़ा कर दीजिए तो लाल रंग का ढकने लगता है। उस रंग से अधिक सुंदर कोई रंग नहीं माना जाता है। वाणी क्या कहती है? मुख मेरे महबूब का रंग अति उज्जवल गुलाल। उज्जवल गुलाल, उज्ज्वलता में लालिमा लिया हुआ जो स्वरूप है वह है श्याम रंग। सफ़ेद रंग हो और उसमें लालिमा फुट रही हो, वह श्याम रंग कहा जाता है। इस रंग से अधिक सुंदर लगने वाला कोई रंग नहीं होता। राज्य का भी रंग कैसा है? वैसा ही है। मुख मेरे महबूब का रंग अति उज्जवल गुलाब। उस रंग का जो स्वरूप है उसको श्याम श्यामा कहेंगे। तो आप कहेंगे कि क्या ब्रज में भी ऐसा ही रंग था श्री कृष्ण का? अवश्य है कि हमारे साहित्य में, हिंदी साहित्य में अधिकतर श्याम को, श्री कृष्ण जी को काला कहकर वर्णित किया गया है। मैं ये नहीं कहता कि उनका रंग गोरा मानिए, लेकिन वह रंग था श्याम। बादल को देखिए, आकाश में भूरे बादल क्या होते हैं? भूरे बादलों में सफेदी झलकती है। अवश्य कुछ घटाएं काला रंग लिए हुए होती है, लेकिन उस कालापन का अस्तित्व भी सफेद से जुड़ा होता है। जब जल भाप बनता है, जल से परिवर्तन होकर भाप में रूपांतरण होता है, तो उसमें भी पहले सफेदी ही आती है, बाद में कालापन झलकता होगा। मैंने ब्रज के रूप को नहीं देखा है, लेकिन जरा तक मैं दिल कहता है कि जैसा श्री कृष्ण का काला रंग समझते हैं ब्रज में, वैसा काला रंग नहीं था। यदि वैसा होता तो पूरा पूरा ब्रज श्री कृष्ण के रूप माधुरी पर पागल क्यों होता? ग्वाल बाल, नंद यशोदा, गोपियां सभी कृष्ण के सौंदर्य पर पागल हैं। उनकी तो बात छोड़िए, ब्रज बिहारी के अंदर तो राज्य का आवेश है। जब योगेश्वर श्री कृष्ण हस्तिना ये हस्तिनापुर में प्रवेश करते हैं, इंद्रप्रस्थ में आते हैं, तो पूरी राजधानी के लोग अपने अपने घरों के ऊपर से खड़े होकर के श्री कृष्ण की माधुरी छप को देखते हैं। कवि ने क्या लिखा है? ऐसी मृद मुस्कान न देखी सचमुच गोविंद सम गोविंद। इस गोविंद श्री कृष्ण के समान सुंदर तो मैंने किसी को देखा ही नहीं है। और आज यही होता है कि वास्तविकता को न जानने पर लोग किसी का मुंह काला करके कहते हैं ये श्री कृष्ण है, श्री कृष्ण काले रंग के थे। ऐसा नहीं समझना चाहिए। अब कौन आया है? कृपा का निधान आया है। कृपा निधान किसको कहते हैं?
आप यहाँ जितने सुंदर साथ बैठे हैं, यदि आपसे कोई कह दे कि राज्य साक्षात आ जाए, आपसे पूछे क्या चाहते हो, आप क्या मांगेंगे? जिसको धन की चाहत होगी वो कहेगा कि मोरे, मेरे पूरे घर को हीरे मोतियों से भर दीजिए। कुछ जो विद्वान होगा विद्वता मांग लेगा, कुछ जो सेवा करने वाला होगा यही चाहेगा कि मुझको हुक्म की शक्ति दे दीजिए। जब श्री जी अनूप सर चलते हैं तो क्या दिया? मुकुंद दास जी को तारतम की शक्ति दे दी, लालदास जी को ग्रंथों का ज्ञान दे दिया, शेख बदल को हुक्म दे दिया, सबको कुछ कुछ बख्शिश दे दी, जाओ तुम्हें ये सब बख्शिश दे रहा हूं, तुम जागने करो। लेकिन वो कृपा का निधान है। कृपा निधान ने क्या किया है? पहला कार्य किया है, हमें अपने हृदय का रस वाणी के रूप में दे दिया है। प्रकाश में ये बात आती है, बहुत धन लाए धनी धाम से, परम धाम से राजीव बहुत धन लाए हैं, लेकिन जब मैंने उसको तौलिया तौला तो क्या निकला? तारतम सब में सार। सबका सार क्या निकला? तारतम। या तारतम जो पाताल से लेकर परम धाम तक अक्षरातीत की पहचान कराता है, जो आज तक कोई करा नहीं सका। विष्णु भगवान भी सारी धरती को हीरे मोतियों से भर सकते हैं। जो आपकी लौकिक इच्छाएं हैं उनको विष्णु भगवान भी पूरा कर सकते हैं, लेकिन विष्णु भगवान या आदि नारायण परम धाम का ज्ञान नहीं दे सकते। जो नहीं विष्णु महाविष्णु को बुद्ध जी पहुंचे तित, मेरे हृदय चरण धनी के इन्हें ये फल पाया। जो नारायण को पता नहीं, विष्णु भगवान को पता नहीं, जागृत बुद्धि ने अक्षरातीत के चरणों की कृपा से वह ज्ञान प्राप्त किया। इनसे परे कौन है? दोनों फरिश्ते जिब्रील और इसराफील, जिनके द्वारा संसार में अखंड का ज्ञान आता रहा है। वह तो इनके चरणों में होकर के बैठे हैं। अक्षर के दो चश्मे नहा से नूर नजर, तारतम ज्ञान के रस में दोनों फरिश्ते जिब्रील अक्षर की क्रिया शक्ति और इसराफील ज्ञान शक्ति, जिसको हिंदू धर्म ग्रंथों में ज्ञान शक्ति और क्रिया शक्ति कहा जाता है, जिनको कते पक्ष में जिब्रील और इसराफील कहते हैं। ये दोनों इस संसार को निराकार से परे का ज्ञान दे सकते हैं। इसराफील तो आज तक कभी आया नहीं था, लेकिन तारतम ज्ञान आने से जो दूसरा लाभ हुआ है, यही बैठे बैठे हम अक्षरातीत युगल स्वरूप के नख से सिख तक की लीला को देख सकते हैं, शोभा को देख सकते हैं। यह सौभाग्य पहले नहीं था। और जानते हैं, अक्षर ब्रह्म को भी यह सौभाग्य नहीं था। अक्षर ब्रह्म चांदनी चौक में जाकर दूर से ही राज्य को प्रणाम करते हैं, श्यामा जी को कभी नहीं देखा था।
और राज़ी का भी आधे मुखारविंद का दर्शन किया था। वह अक्षर ब्रह्म जो अनादिकाल से परम धाम में रहने पर भी राज्य के सतंग के स्वरूप होते हुए भी राज्य का दर्शन नहीं कर सकते थे, आज वह सौभाग्य एक माया के जीव को भी मिल गया है। जो कोरा से कोरा जीव हो, सुंदर साथ में यही भावना रहती है कि हम तो जीव सृष्टि के हैं, ब्रह्म सृष्टि के तो हमारे अंदर लक्षण नहीं है तो हम चितवनी करके भी क्या करेंगे, ऐसा मत समझिए। वाणी क्या कहती है? जो कोई हक के हुक्म का ताए इलम करे जो बेशक लेवे अपनी मेहर में तो नेक दीदार कब हो। लेवे अपनी मेहर में तो नेक दीदार कब हक। राज्य की कृपा बरसती है तो कोरे से कोरे जीव को भी तारतम वाणी के चिंतन के पश्चात की जाने वाली चितवनी से यह सौभाग्य प्राप्त है कि वो प्रत्यक्ष राज्य को देख सकता है, नख से सिख तक। हाँ सखियों का दर्शन नहीं होगा, श्यामा जी का दर्शन नहीं होगा। पर ना दीदार कबू निस्बत का ना काहू को यह नियामत। बदले अब दिखावत, प्यारी निस्बत रखे छिपाए। श्यामा जी को न देखे तो क्या हो गया? राज़ी को तो देख लिया, राज्य के ही दिल तो श्यामा जी है, लेकिन पच्चीस पक्षों को और राज्य को दर्शन पाने का सौभाग्य, राज्य के दर्शन पाने का सौभाग्य एक माया के जीव को भी है। यह सौभाग्य उस आदि नारायण को नहीं है जिनकी चेतना का प्रतिभास जीव के रूप में है। तो आप सोचिए, इससे बड़ी कृपा क्या होगी? पूरे ब्रह्मांड के लिए कृपा निधान आया है। कोई साधु, संत, ऋषि, मुनि, अवतार, तीर्थंकर, पैगंबर नहीं आया है। उनकी एक सीमाएँ हैं। इस संसार में जो भी स्वरूप प्रकट हुआ है, उनकी एक सीमा है। अक्षरातीत के लिए कोई सीमा रेखा नहीं है। और अपने स्वरूप को छिपाने के लिए जब वह तन दीप बंदर से चलता है तो मार्ग की कठिनाइयों को झेलता है। जिसके चरण वंदना के लिए ब्रह्मांड के नायक तरसते हैं, वही संसार में आता है तो एक साधारण सी ऐसी लीला करता है कि उस लीला के धोखे में सभी फंस जाते हैं। वाणी कहती है, ये माया अमल उतारे श्री महामत, मेरा टोने ही को आकार। टोने का आकार है। ऐसा टोना कर दिया, बुद्धि ऐसी मारी गई कि सबके बीच आया, अठारह हज़ार सात सौ अंठावन चपाइयाँ कह गया, नक से सिख तक श्रृंगार का वर्णन कर गया, लेकिन कोई पहचान नहीं कर पाया। वाणी में साफ़ कर दिया है, कईयों जन्म खोया अपना, रहे धनी के जमाने में। हाय हाय, कहाँ कहूँ मैं तिनको जो इनमें निर्फल जाए।
जिस सुंदर साथ ने सतगुरु धनी श्री देवचंद जी की सानिध्यता पाई, श्री प्राणनाथ जी के चरणों में अपना समय गुजारा, उनसे भाग्यशाली कोई नहीं। और देखा जाए तो हमसे अधिक भाग्यशाली और हमसे अधिक बदनसीब कोई भी नहीं है। भाग्यशाली इसलिए कि उनके द्वारा कही हुई वाणी का रसस्वादन प्राप्त करने का हमें सुनहला अवसर है। जिन सुंदर साथ ने श्री जी की सानिध्यता में अपना समय गुजारा, उनको कई संघर्षों से गुजरना पड़ा। औरंगज़ेब की सेना हर कदम पर पीछा कर रही थी। लेकिन आज तो आपको घरों में बैठे बैठे वाणी मिल रही है और वह वाणी भी 133 भाषाओं में मिल रही है। आपको घरों बैठे बैठे चितवनी का अवसर प्राप्त है। आपको श्री जी के साथ रहकर कष्ट झेलने का अवसर नहीं है। आप अपने वातानुकूलित कक्षों में रह सकते हैं, वायुयान में सफ़र कर सकते हैं, वातानुकूलित ट्रेन के डिब्बे में सफ़र कर सकते हैं, छप्पन भोग खा सकते हैं, घर बैठे बैठे परम धाम का ध्यान कर सकते हैं। यह सौभाग्य तो महामती जी के तन से होने वाली लीला में भी नहीं था। लेकिन यदि वाणी का चिंतन करके भी आप चितवनी नहीं करते हैं तो संसार में हमसे बड़ा बदनसीब न कोई हुआ है और न कभी होगा। इसने क्या कहा है? कृपानिधि सुंदरवर श्यामा, कृपा का निधान आया है। कृपानिधि सुंदरवर श्यामा, उसने जो कृपा की है वह कृपा आज तक कोई नहीं कर पाया था। तभी तो कहा है, कई हुए कई होसी पर किन ब्रह्मांडो नाय। श्री प्राणनाथ जी के महिमा के बराबर न तो आज तक कोई हुआ है, न है, न कभी होगा। सुंदर साथ में एक बहुत बड़ी भ्रांति आ जाती है। अब देखिए, लालदास जी के बीतक में एक चौपाई आती है जो लालदास जी की बीतक के कई प्रकाशनों में नहीं मिलती। अब वो चौपाई मिलाई गई है, क्या है, कुछ भी है, लेकिन कई प्रतियों में मिलती है। उसमें क्या कहा गया है, जब ये प्रसंग आता है कि नदी किलकिला तीर पर उतरे परमहंस आए, तो तिनमें सिरदार अक्षरातीत देख अपना ठोर सुख पाए। किलकिला नदी के किनारे कौन आया? अक्षरातीत। तिनमें सिरदार अक्षरातीत देख अपना ठौर सुख पाए। नदी किलकिला के तट पर परमहंसों के साथ, परमधाम के ब्राह्मणियों के साथ कौन आए हैं? अक्षरातीत।
अब उनकी पहचान तो सुंदर साथ को देने के लिए कह दिया कि किलकिला के तट पर अक्षरातीत आए। जो वनवासी गौड़ लोग रहते थे, जिसको आजकल की भाषा में आदिवासी कहते हैं, ऐसे तो आदिवासी शब्द ही नहीं प्रयोग करना चाहिए। आदिवासी शब्द कोई शब्द नहीं है, वनवासी शब्द है। आदिवासी शब्द तो विदेशियों का दिया हुआ है यहाँ के लोगों को लड़ाने के लिए कि यहाँ आदिवासी रहते थे, बाहर से दूसरे लोग आ गए। वनवासी जो अनपढ़ थे वो क्या कहते हैं, या नदी का जल न पीजियो। दौड़ करके आए, उन्होंने सोचा कि ये इतने साधु महात्मा हैं, नदी में स्नान कर रहे हैं, किसी ने इसका जल पी लिया तो इसके पीने से प्राण चले जाएंगे। वो क्या कहते हैं, एक चौपाई आती है, ये वही उन्होंने क्या समझा, जब देखा कि इसके जल पीने से भी कोई मरा नहीं, तो सबने क्या पहचान लिया कि ये तो वही कृष्ण जी हैं जिन्होंने ब्रज में लीला की थी। अब देखिए, वनवासियों के भोले हृदय ने पहचान लिया कि ये जो स्वरूप आया है अक्षरातीत का स्वरूप आया है। लेकिन जो आज विद्वान कहलाते हैं, जो बड़े-बड़े स्थानों के अधिपति कहलाते हैं, उनको पहचान नहीं हो पा रही है कि प्राणनाथ कहते किसको हैं। उनकी सारी ऊर्जा किस में लग जाती है? प्राणनाथ देवचंद जी के शिष्य थे, उनके गुरु थे सतगुरु धनिष देवचंद जी, महाराजा छत्रसाल जी के गुरु थे प्राणनाथ जी। महामती प्राणनाथ एक बहुत महान साहित्यकार थे, कवि थे। ये उपाधियां दी जाती हैं। आप सोने को सोना मत नहीं कहना चाहती है तो कांच भी नहीं तो न कहिए। आपको किसने अधिकार दिया कि आपको सोने को पीतल कहिए, हीरे को कांच कह करके वर्णित कीजिए। आप देखेंगे जो कबीर पंथ के अनुयायी हैं, कबीर को दुनिया में सर्वोपरि मानते हैं, किसी भी अवतार से, पैगंबर से बड़ा मानते हैं। कोई भी मुसलमान मोहम्मद साहब से बड़ा किसी को नहीं मानेगा, ईसाई ईसा मसीह से किसी को बड़ा नहीं मानेगा। और हमें बहुत आनंद आता है प्राणनाथ जी को छोटा करके। अब सोचिए, यहाँ जितनी बहनें हैं, चाहे पति से कितनी भी झगड़ा हो जाए, यदि कोई पड़ोसी उनके पति की बुराई करेगी तो उनके चेहरा लाल हो जाएगा। भले ही झगड़ा करते समय अपने पति को स्वयं कुछ भी कह दे, बाहरी व्यक्ति यदि उनके पति की निंदा करेगा तो सहन नहीं कर सकती है। लेकिन हम ऐसे महान हैं कि मंचों पर गला फाड़ फाड़ कर प्राणनाथ जी को संत महापुरुष सिद्ध करने में लगे हैं। इसकी साक्षी पूरी वाणी में कहीं नहीं है, पूरी बीतक में नहीं है। आप जानते हैं, पूरे बीतक में चार बार प्राणनाथ जी को अक्षरातीत लिखा है। छत्रसाल जी ने क्या कहा? साज समस्त के बीच में जुगल धनी बैठा है, कहीं तुम साक्षात अक्षरातीत हो, हम चिन्ह तुम्हें तुम्हें बनाए। अभी आपने चौपाई सुनी कि तिनमें सिरदार अक्षरातीत देख अपना ठौर सुख पाए। सीधे अक्षरातीत कहा गया है, एक जगह और कहा गया, दो और जगह। कि यह तो अक्षरातीत था, तुम न करी पहचान, अब मैं उती जात हूँ, मुझे ईमान। कौन कहता है? केशव दास जी कहते हैं और चल देते हैं श्री जी की खोज में। अष्टपर की सेवा पूजा में आता है, यही अक्षरातीत हैं, यही हैं धनिधाम। चार स्थानों पर बीतक में सीधे अक्षरातीत कहा गया है। 22 बार हक कहा गया 226 बार राज्य कहकर वर्णित किया गया है। वह विचारधारा जो प्राणनाथ को संत के रूप में परिभाषित करना चाहती है, क्या कहती है? कि यह तो प्राणनाथ जी को अक्षरातीत कहने वालों ने लिख दिया है तो एक जगह लिखेगा, चलिए अक्षरातीत शब्द बनाकर लिखा गया तो उनको श्री राज कह करके 226 बार किसने लिख दिया? 22 बार हक किसने लिख दिया? इस पर भी कुतर्क लिखा जाता है कि जो जिसका सतगुरु होता है वो उनको राज्य मानता है। अरे भाई तो इस समय तो सतगुरु कहने वाले सैकड़ों की संख्या में है तो क्या सभी राज्य हैं? चलिए आप राज उसको भी कह देंगे, लेकिन वाणी कह रही है कृपानित सुंदरवर श्यामा, भले भले सुंदरवर श्याम। कौन आया है? कृपा का निधान आया है। सारे ब्रह्मांड पर कृपा करने वाला। किसी व्यक्ति को कितना भी धन दे दिया जाए, हीरो, हीरे मोतियों के महलों में रख दिया जाए, लेकिन उसके पास ज्ञान ही नहीं हो तो उससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा? आप देखिए कि संसार में कितनी सभ्यताएँ आती हैं, चली जाती हैं। सभ्यताओं के उत्थान में मूल कारण क्या होता है? ज्ञान। आज से सौ साल पहले हमारे देश की स्थिति क्या थी, कभी आपने सोचा है? नई पीढ़ी नहीं जानती है। पुराने लोग जो अस्सी साल के हो गए हैं वो जानते होंगे कि उस समय इस देश में कितनी गरीबी थी, पहनने के लिए कपड़े नहीं होते थे। कभी यही देश था आज से पाँच हजार वर्ष पहले जहाँ सारी सुख सुख सुविधाएँ थी, लेकिन यह वैभव कहाँ से आया? केवल ज्ञान से आया। मनुष्य यदि ज्ञान से रहित है तो उसका मार्गदर्शन करने वाला कोई नहीं होता। तो कौन है, आए कहाँ से है, जाना कहाँ है? तारतम्य ज्ञान का प्रकाश मिला, हर ब्रह्मसृष्टि के लिए परम धाम का दरवाजा खुल गया। सबको यहीं से बैठे बैठे परम धाम देखने का अवसर मिल गया। और जो राज्य के चरणों में रहेगा उस उसे भला माया क्या दुखी कर सकती है? तभी तो कहा है, माया गई पुताने घेर, हवे आत्म तो ज्ञानी की। जब आत्मा जागृत हो जाती है तो माया भाग जाती है। अक्षरातीत ने जो जिनके हृदय में कृपा का सागर मड़ा उमड़ा करता है, तभी तो कहा है कि यह अक्षरातीत कौन है? दया का सागर है। दया सिंध सुख सागर, इश्क गंज अपार, शराब पिलावत नयन सो साकी है सिरदार। देखिए, तीन कार्य उसने किए हैं जो आज तक कोई नहीं देख सका है। बिना पुकारे हमारे धाम हृदय में आकर के बैठ गया है। इन गुनहगारों के दिल को अर्ज कर बैठे मेहरबान। तीसरी कृपा, पहली कृपा परम धाम का ज्ञान देकर हमें वह पहचान दी है जो आज तक श्यामा जी को भी नहीं थी, परम धाम में किसी को नहीं थी। जिस श्रृंगार का सौंदर्य देखने का सुख अक्षर ब्रह्म को भी आज तक नहीं मिल पाया था मेराज से पहले, वो सारे कोरे से कोरे जीवों के लिए भी सुलभ कर दिया। ब्रह्म सृष्टियों के लिए तो किया ही, कोरे से कोरे जीवों के लिए कि संसार के प्राणियों, भले ही तुम सपने के तो हो तो क्या, मेरी वाणी का चिंतन करो, चितवनी में बैठ जाओ और युगल स्वरूप के नक्शे सिख तक का श्रृंगार देख लो, जो जिन, जिस अक्षर के आदेश से अनंत ब्रह्मांडों की उत्पत्ति पल पल में होती है, वो अक्षर ब्रह्म भी जिस सौभाग्य को प्राप्त नहीं कर सके थे, वह सौभाग्य तुम्हें मैं दे रहा हूं। दूसरा, दूसरी कृपा की है जो मैंने बताया, पहला वाणी से परम धाम की मारिफत का रस जो आज तक पता नहीं था वो दिया। दूसरा जो दिया, सबको दीदार का सौभाग्य प्राप्त दिया। सुख हक इश्क के जिनको नहीं सुमार, सो देखन की ठोरी थे जो रुसु करो विचार। यहीं बैठे बैठे राज्य के सुख का रसपान करने का अनुभव जो अवसर मिला है, पहली बार मिला है। ब्रज में नहीं था, रास में नहीं था, श्री देवचंद जी के तन से होने वाली लीला में नहीं था, लेकिन अब मिला है। और जो तीसरी बड़ी बात, हर कोई अपने धाम हृदय में सारे परम धाम को देख सकता है, युगल स्वरूप को देख सकता है। श्रृंगार का दूसरा प्रकरण यही बात दर्शाता है। यह जो तीन कृपा की है, यह तीन कृपा तो राज जी ने परम धाम में भी नहीं की थी। परम धाम में तो हर पल देखते ही थे, तो इसकी आवश्यकता नहीं थी। लेकिन जो पहली कृपा है कि राज्य के दिल के भेद जानने का अवसर इस जागनी ब्रह्मांड में मिला है, वो राज्य भी परम धाम में चाह कर भी नहीं दे सकते थे। यदि दे देते तो खेल ही क्यों बनता। और तीसरी बात, वहां परम धाम में राज्य के अतिरिक्त कोई है ही नहीं, लेकिन इसका आभास नहीं था। यदि सखियां सभी जानती कि हमारे दिल में राज्य रहते हैं तो कोई रब्द ही नहीं करता, कोई कहता नहीं कि हमारा इश्क बड़ा है। अब इस जागने के ब्रह्मांड में हर ब्रह्मात्मा को पता है कि हक नजीक से रख से आड़ोपट न द्वार। राज्य कहाँ है? हमारे प्राण की नली से निकट। तो ये जो तीन कृपा की है सुंदर साथ, इन तीन कृपाओं को याद रखें।
और इससे बड़ी कृपा कोई नहीं कर सकता। आपने पुराणों को पढ़ा है, सीरियल देखे हैं, क्या देते हैं? त्रिदेव प्रकट होते हैं, किसी को ज़्यादा उम्र दे देते हैं, किसी को चक्रवर्ती राज्य दे देते हैं, किसी को पुत्र देते हैं, और क्या दे सकते हैं? और ये सारी चीज़ें नश्वर हैं। इन तीनों को देने की सामर्थ्य न आदि नारायण के पास है, न अक्षर ब्रह्म के पास है। ये कार्य केवल राज्य कर सकते हैं। इसलिए पहला शब्द है कृपानिध। और आगे चरण बोलता है, कृपानिध सुंदरवर श्यामा, भले भले सुंदरवर श्याम। सभी आचार्यों से शास्त्रार्थ होता है। दस नाम मत के विद्वान हैं, दस नाम संन्यास मत के विद्वान हैं, छह दर्शनों के आचार्य हैं, वैष्णव के पंथ हैं, ये तो मुख्य मुख्य पंथ है। किंतु हिंदू धर्म के लगभग जितने संप्रदाय हैं, सबके प्रतिनिधि आए होते हैं। श्री जी से शास्त्रार्थ होता है, नतमस्तक होते हैं उनके अलौकिक ज्ञान के सामने और उनको सिंहासन पर बिठाकर आरती उतारते हैं। तब ये प्रकरण उतरता है, कृपानित सुंदरवर श्यामा, भले भले सुंदरवर श्याम। कौन आया है? सुंदरवर श्याम श्यामा आए, जो हमारी आत्मा के अतिशय सुंदर प्रीतम हैं, वह श्याम श्यामा आए हैं। किसके रूप में? प्राणनाथ के स्वरूप में। देखिए, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा था कि वनवासियों ने पहचान लिया है कि जिसने ब्रज में काली दह को स्वच्छ किया था, काली नाग के विष से जिसने यमुना को स्वच्छ किया तो वही तो आ गए हैं। आप तो सेवा पूजा में भी गाया करते हैं, मुझे तो सेवा पूजा याद नहीं आती, लेकिन एक चौपाई याद आती है कि विष की नदियां अमृत की नौ, जिसने विष की विष की नदी को अमृत अमृतमय कर डाला। तो आप सोचिए, जो हमारा प्रीतम है एक मानव तन में बैठा है, जाहिरी आंखों से तो जाहिरी की पहचान होती है। इसलिए कते पक्ष में कई दृष्टांतों से कहा गया है कि संसार अक्षरातीत के स्वरूप की पहचान नहीं कर पाएगा। बाइबल में भी इसको छिपा कर कहा गया है कि जैसे एक चोर आता है, अंधेरे में आता है, वैसे ही जब सुप्रीम ट्रूथ गॉड आएगा तो संसार उनकी कुछ भी पहचान नहीं कर पाएगा। और इसके लिए कहीं ना कहीं हम स्वयं दोषी हैं। आज जोर शोर से हर कोई अभी अपने मत के संस्थापक का प्रचार कर रहा है और हमारा तो कोई मत है ही नहीं।
हम तो संसार के सभी मतों का मार्गदर्शन करने के लिए आए हैं। ये तो गत संसार की जो खेचा खेच करत, अपन तो साथी धाम के है हमें नूर मत। नूर मत का अर्थ क्या है? नूर मत आगे तो करिए, जाने जिन कोई गो, गोते का है। नूर का मत है। नूर कहते हैं तारतम। तारतम क्या है? अक्षरातीत के हृदय का बहता हुआ रस ही तो तारतम है। साक्षात स्वरूप इंद्रावती तारतम को अवतार। इंद्रावती के अंदर, महामती के अंदर अक्षरातीत का साक्षात स्वरूप विराजमान है। इसलिए इनको क्या कहते हैं? उनको तारतम का अवतार कहा गया है। साक्षात परम धाम का ज्ञान इस तन में प्रकट हुआ है। लेकिन परम धाम का ज्ञान जिसको व्यक्त करने की लीला न ब्रज में हुई, न रास में हुई, न श्री अब जागने के ब्रह्मांड में पहले तन से वाणी भी नहीं अवतरित हुई, केवल सतगुरु धन श्री देवचंद जी के मुखारविंद से सबने सुना। अब ये तारतम वाणी है। आज ये वाणी नहीं होती तो वह लीला हुए तो आज से लगभग 300 वर्ष हो गए। हमको कौन प्राणनाथ की पहचान कराएगा? इसलिए वाणी कहती है, चरने हैं सो तो आई सही, पर पिछले कारण ये वाणी गई। आने वाला सुंदर साथ कैसे अपनी आत्मा को जागृत करेगा? इसके लिए परम धाम की वाणी आई है। इसलिए कोई भी अपनी बुद्धि से यदि हम सत्य का प्रचार नहीं कर सकते तो बुद्धि को नकारात्मक दिशा में लेकर सारी ऊर्जा यह लगा देंगे कि प्राणनाथ जी को हम संत इसलिए कहते हैं कि संसार वाले समझ नहीं पाएँगे। तो क्या आपको हीरा बेचने के लिए दिया जाए तो आप सब्जी मंडी में ले जाकर के कि शीशा कहकर बेचेंगे? ये कोई तर्क नहीं होता। सत्य को बदलने का अधिकार आपके पास नहीं है। यदि संसार वाले मोहम्मद साहब को अतुलनीय मानते हैं, यदि संसार के लोग कबीर जी को अतुलनीय मानते हैं, तो आप उनसे भी छोटा क्यों कर देते हैं? एक संत कह देते हैं, कभी महापुरुष कह देते हैं, कभी कवि कह देते हैं, कभी गुरु कह देते हैं। इसलिए जिसने इस पहले चरण को अंगीकार कर लिया कि कृपानित सुंदरवर श्यामा, भले भले सुंदरवर श्याम, कितना अच्छा है। भले भले का अर्थ क्या होता है? कितना अच्छा है, कितना शुभ है कि आज हरिद्वार में पूर्ण ब्रह्म सच्चिदानंद युगल स्वरूप जिन्होंने कृपा का अनंत भंडार सारे ब्रह्मांड के लिए खोल दिया है। ये कौन बोल रहा है? स्वयं अक्षरातीत का आवेश बोल रहा है। परम धाम की आत्माओं को पहचान देने के लिए कि जिसकी आरती उतारी जा रही है, संसार तो उनको विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप में बाहरी पहचान कर पाएगा। देखिए, विजय अभिनंद किसको कहते हैं? विजय जिसका अभिनंदन करे। सतगुरु धनी देव चंद जी को विजय अभिनंद बुद्ध अवतार कहते हैं। प्राणनाथ जी को क्या कहते हैं? विजया अभिनंद बुद्ध निष्कलंक कहते हैं। निष्कलंक का अर्थ क्या है? इस स्वरूप में किसी भी तरह का कलंक नहीं, किसी तरह की कमी नहीं, चाहे वेद पक्ष हो चाहे कते पक्ष हो। आमतौर पर धारणा क्या होती है? सुंदर साथ को एक बात सिखा दी जाती है कि देखिए भाई, आप हिंदू हैं, इसलिए वाणी में जो उर्दू के अरबी के शब्द आए हैं इसको नहीं पढ़ना, या ठीक है अतीत काल में या वर्तमान में भी इस्लाम के नाम पर आतंकवाद का एक जाल बिछा दिया गया, खून की नदियां बहाई गई। लेकिन जिस कालखंड में वाणी अवतरित हुई है उस कालखंड के शब्दों का इसमें प्रसंग आ गया है। और सबसे बड़ी बात, सूर्य का प्रकाश तो सबको चाहिए, अमेरिका को भी चाहिए, भारत को भी चाहिए, पाकिस्तान को भी चाहिए। पाकिस्तान यदि हमसे बैर रखता है, हमसे तो बैर रख सकता है, लेकिन सारी सृष्टि का जो परमात्मा है वो किसको छोड़ेगा? आखिर वहां की जो प्रजा होगी उसमें भी तो कोई अपने तरीके से परमात्मा की आराधना तो करेगा। हम जिस भाषा में संस्कृत में पैदा हुए हैं, जिस भाषा को हमने ग्रहण किया है, उस भाषा में हम अपने तरीके से राज्य की भक्ति कर सकते हैं। लेकिन मुसलमानों का भी तो वही है, क्रिश्चियनों का भी वही है, यहूदियों का भी वही है, बौद्धों का भी वही है। क्या आपने उनकी निष्ठा को देखा है? आप भारत के जितने प्रसिद्ध शिक्षण संस्थाओं में जाइए, जो आध्यात्मिक ज्ञान की संस्थाएं हैं, रविशंकर जी के संस्थान में जाइए, जग्गी वासुदेवा के पास जाइए, राधा स्वामी मत में जाइए, आप अंग्रेजों को देखेंगे, आप ऋषिकेश में चले जाइए फरवरी के महीने में, आप देखिए दर्जनों नहीं सैकड़ों की संख्या में अंग्रेज आते हैं। किसके लिए? कुछ आध्यात्मिक शांति के लिए आते हैं। उनके पास करोड़ों रुपए हैं, सब छोड़ छाड़ कर आते हैं। भारत के लोग नौकरियों के लिए विदेशों में भागते हैं और विदेश वाले अपना देश छोड़कर भारत आते हैं, आध्यात्मिक ज्ञान के लिए आते हैं। उनके अंदर भी एक हृदय है, वह हृदय शांति की तलाश में चाहता है। वो भारत आकर ये नहीं कहते कि हाँ हम जो है अपनी ही चीज में जानना चाहते हैं। उनको तो किसी तरह से शांति चाहिए, उनकी सोच बड़ी होती है। तो आप देखेंगे कुंभ के मेले में आप चले जाइए, कितने अंग्रेज भभूत लपेटे हुए मिल जाएंगे, कोई भगवे कपड़े पहने हुए मिल जाता है, कोई ध्यान कर रहा है, कोई कोई त्रिशूल लिए है। क्यों? उन बेचारों को ये लगता है यदि हम हिंदू बन जाते हैं तो हमें अलौकिक धन मिल जाएगा। आप सोचिए, जो सर्वशक्तिमान है, सकल गुण निधान है, उसे सबकी पुकार सुननी पड़ती है। एक माँ है, उसके चार बेटे हैं, एक बेटा अरबपति है, एक बेटा करोड़पति है, एक बेटा मध्यम स्तर का है, एक बेटा भिखमंगा है, झोपड़ी वाला है। यदि वो सच्ची माँ है तो अरबपति बेटे से भी उतना ही प्रेम करेगी जितना झोपड़ी वाले से करेगी। यदि अरबपति बेटे के घर अच्छे अच्छे भोजन बन, बन रहे हैं और उसके कंगाल बेटे के यहाँ खाने को नहीं है तो उस पीड़ा को केवल वो माँ जान सकती है, अन्य नहीं जान सकते। तो आप सोचिए, वेद में क्या लिखा है? सहनो बंधु जनता सवेद धामान विश्वानी। वेद की तो बात छोड़िए, आपने गीता तो पढ़ी है। गीता में श्री कृष्ण की प्रार्थना करते हुए जब विश्वरूप देखा तो अर्जुन क्या कहते हैं? तमेव माता चपता तमेव तमेव बंधु चस्खा तमेव। आप ही माता हो, आप ही पिता हो, आप ही सखा हो। कहने का आशय क्या है? जब एक माँ अपने सारे बच्चों को एक समान देखती है, चाहे अरबपति हो चाहे कंगाल हो, तो परमात्मा के लिए सभी बराबर हैं, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, यहूदी। लेकिन आप व्यापक दृष्टिकोण से देखें, एक ऐसा भी समय था जब सारे विश्व में एक ही वैदिक धर्म था, एक ही वैदिक भाषा थी, वेद संस्कृत की भाषा थी। कालांतर में जब ज्ञान का ह्रास होता गया, नई नई भाषाएं बनती गई। आज आप घृणा से वाणी ये कहेंगे कि वाणी में यदि अरबी उर्दू उर्दू के शब्द आए हैं तो हम मानेंगे ही नहीं। समाज का एक वर्ग ऐसा भी आ गया है जिसने वाणी का ऐसा स्वरूप छपवाया है जिसमें श्रृंगार भी नहीं है, क्योंकि उसमें बार बार हक मासूक के नेत्र अंग, हक शब्द आ गया तो श्रृंगार ग्रंथ को ही हटा दिया। सागर को लिया है लेकिन श्रृंगार को हटा दिया है। सनंद मारिफत सागर क्यामत नामा खुलासा तो हटाया ही, श्रृंगार ग्रंथ को भी हटा दिया। इससे बड़ी बदनसीबी क्या? यह श्रृंगार ही तो ग्रंथ है जो हमें मारिफत की राह पर ले जाने वाला है। लेकिन ये एक भाषाई विवाद के कारण, भाषा के कारण घृणा से श्रृंगार ग्रंथ को हटा देना, जिसको महाश्रृंगार कहते हैं, और महाश्रृंगार ग्रंथ को जिसने आत्मसात कर लिया उसने एक तरह से अपने मार्फत की राह खोज ली। तो यह हमारी एक सांप्रदायिक संकीर्णता है। हमने अपने विचारों को इतना संकुचित बना लिया है कि एक छोटा सा संप्रदाय बना लिया है, जैसे वैष्णव का संप्रदाय। कंठी तिलक ही हमारी पहचान हो गई है। कंठी तिलक से हम कहते हैं कि हम तो प्रणामी हैं, हम सुंदर साथ हैं। न आप प्रणामी हैं, न आप किसी संप्रदाय के अनुयायी हैं। निजानंद संप्रदाय कहिए या प्रणामी कहिए, तो आप वाणी की गरिमा को कलंकित कर रहे हैं। आप सारे विश्व का मार्गदर्शन करने के लिए हैं।
क्या कहा है? मुस्लिम को मुस्लिम के, हिंदुओं की हिंदुओं की तर, ये समझे सब अपनी मिने जब आए इमाम आखिर। जब प्राणनाथ जी के चरणों में सारा संसार आना है, सुर असुर सबों को ये पति सब पर एक दया, देत दीदार सबन को साई जिन्हू जैसा चिन्या। सबके हैं, हिंदुओं के भी है, मुस्लिमों को भी है, क्रिश्चियनों के भी है, यहूदियों के भी है, पारसियों के भी है, सबके हैं। ये तो संसार के हैं और सारे संसार के लोग किसी न किसी रूप में उसी परमात्मा की खोज कर रहे हैं। आप पूरे विश्व का भ्रमण कीजिए, तब आपको पता चलेगा, उन भोले भाले हृदय की करुणा का पता चलेगा। आप यदि एक मानवीय धरातल पर देखिए, आजकल मैं आपको एक दृष्टांत देता हूँ। इजराइल और फिलिस्तीन में इसमें युद्ध चल रहा है। फिलिस्तीन पर बम गिर रहे हैं, उनका संगठन है हमास, जो बहुत क्रूरता दिखाता है, मारता है। लेकिन मैंने एक दिन यूट्यूब में एक दृश्य देखा, फिलिस फिलिस्तीनी एक बच्चा प्रार्थना कर रहा है। उस प्रार्थना के शब्द क्या है? सलाम या मेहदी। आगे के शब्द तो मुझे याद नहीं आ पा रहा है। रो रहा है, फूट फूट कर रो रहा है और एक प्रार्थना सुना रहा है, सलाम या मेहदी। पुकार रहा है कि मैं इमाम मेहदी आ जाओ, हमारी रक्षा करो। मैं उस बच्चे की करुण पुकार सुन करके स्तंभित रह गया। भले ही सारा संसार घृणा कर रहा है, लेकिन उनको भी तो आशा है कि इमाम मेहदी आएँगे तो हमारी रक्षा करेंगे। क्या परमात्मा केवल हिंदुओं का है? उस बच्चे का जन्म यदि किसी कारण से फिलिस्तीन में हो गया है तो उसके अंदर भी तो एक मासूम हृदय है जो परमात्मा की शरण चाहता है। यहूदी के अंदर भी एक मासूम हृदय है जो सत्य को जानना चाहता है। क्रिश्चियन के अंदर भी वही हृदय है। जातीयता के नाम पर, वर्ग के नाम पर यदि हम घृणा करते हैं तो हमारी एक छोटी सोच होती है। आप सोचिए, आप जिस देश में पैदा हुए हैं उस देश में क्या कहा जाता है? सर्व आशा मम मित्रम भवंत, सभी दिशाएँ मेरे मित्र हों। हम तो उद्घोष करते हैं कि दो शांति, अंतरिक्षम शांति, पृथ्वी शांति, आपा शांति, वनस्पति शांति, सर्वत्र शांति हो, सारी सारे ब्रह्मांड में शांति हो, अंतरिक्ष में शांति हो। और हम यहाँ जाति पाति बनाकर बैठ जाते हैं, संप्रदाय की लकीरें खींच देते हैं। हिंदू धर्म में ही एक हजार से अधिक संप्रदाय हैं। हम सारे हिंदुओं को अपने समान नहीं समझ सकते, लेकिन जो पूर्ण ब्रह्म है सबका है। और वो पूर्ण ब्रह्म जब आया है तो क्या करेगा? सबको एक दृष्टि से देखेगा। उसकी दृष्टि में जितने हिंदू प्यारे हैं उतने ही मुसलमान भी हैं, उतने ही क्रिश्चियन भी हैं, उतने यहूदी भी हैं। लेकिन हमारा ये सौभाग्य है कि अक्षरातीत के चरण कमल भारत में पड़े हैं और हम जिस हिंदू तन में अक्षरातीत के चरण कमल पड़े, हमें भी उस समाज में जन्म लेने का अवसर मिला है। लेकिन हमको घृणा करने का अधिकार नहीं है। हमें वाणी के किसी भी चौपाई को, किसी ग्रंथ को निकालने का अधिकार नहीं है कि इसमें हक हक लिखा है, मासुक लिखा है, उर्दू के शब्द हैं तो पूरी वाणी को हम खंडित कर दें, क्योंकि ये वाणी किसकी कही हुई है? उस अक्षरातीत की कही है। इसलिए कहा, उपज्यो सुख संसार में आए धनी श्री धाम। अब इस चौपाई को तो कोई नहीं लिखेगा, ये तो तारतम वाणी की चौपाई है कि ये सारे संसार में सुख उपजाए, सारा ब्रह्मांड ये प्रतीक्षा कर रहा है कि हमें अक्षरातीत के चरण कमलों की सानिध्यता प्राप्त हो जाए। हम सबसे अधिक दोषी हैं जिन्होंने हमने एक संप्रदाय का जो घेरा बना लिया है। हम कृष्ण प्रणामी धर्म कहें या निजानंद संप्रदाय कहें, मुझे दोनों ही पसंद नहीं है। पहले तो सुंदर साहसिक में कटु बात कहूंगा कि देखिए भाई, इस संसार में है तो कुछ व्याकरण पर भी ध्यान देना चाहिए। हम अपने मंदिरों का नाम क्या रखते हैं? श्री कृष्ण प्रणामी मंदिर। मंदिर किसका होता है? इष्ट का होता है, आराध्य का होता है। आराधक का मंदिर नहीं होता है। जैसे मंदिर में शिव की मूर्ति रखाएंगे तो क्या कहेंगे? शिव मंदिर। शैव मंदिर नहीं कहेंगे। शिव का उपासक क्या कहलाता है? शैव कहलाता है। विष्णु का उपासक वैष्णव कहलाता है, तो वैष्णव मंदिर नहीं होगा, विष्णु मंदिर हो सकता है, क्योंकि इष्ट कौन है? विष्णु मंदिर। हमारे इष्ट कौन है? आपको कृष्ण नाम पसंद लगता, लगता है तो ये लिखिए अक्षरातीत श्री कृष्ण मंदिर, ठीक होगा। लेकिन कृष्ण प्रणामी का अर्थ क्या होता है? कृष्ण को प्रणाम करने वाला। तो कृष्ण को प्रणाम करने वाले का मंदिर है या कि इष्ट कृष्ण का मंदिर है? लेकिन एक जो प्रक्रिया चल गई, एक ने गलती दोहरा दी तो सारा समाज दोहराता जा रहा है। कृष्ण प्रणामी मंदिर, कृष्ण प्रणामी मंदिर। कृष्ण प्रणामी तो आराधक है, उपासक है, उपासक का मंदिर होता है। लेकिन इतनी भी समझ नहीं है, वो गलती पूरा समाज दोहराता जा रहा है और हम प्राणनाथ जी को संत कहने पर तुले हुए हैं और जीत पकड़ लेते हैं कि नहीं प्राणनाथ जी संत हैं। तो ये चौपाई कह रही है, सारा ब्रह्मांड आओसी आओसी रे सब कोई कहते, आगे में करते पुकार, सो सतवाणी सबों की करी, अब आई को दीदार। मेरा समय पूरा होता है, लेकिन चलते चलते इस चौपाई से आगे की चौपाई में जो कहा गया है, प्रगटे पूर्ण ब्रह्म सकल में ब्रह्म सृष्टि सिरदार, ईश्वर सृष्टि और जीव की सब आई करो दीदार। यह चौपाई तो न मैंने लिखी न किसी ने लिखी। इसलिए बीतक में जहाँ जहाँ प्राणनाथ जी को अक्षरातीत कहा गया है, उन चौपाइयों को बदलने का जो सपना देखते हैं वो बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। हमें प्राणनाथ जी को वास्तविक स्वरूप में पहचान करना चाहिए कि आकर के उन्होंने अपनी कृपा उनके हृदय में कृपा का जो अनंत सागर उमड़ रहा था अनादिकाल से, वह सारा कुछ इसी स्वरूप के द्वारा इस ब्रह्मांड के लिए उन्होंने प्रस्तुत कर दिया है। आशा है राज्य सबको सद्बुद्धि दे कि वो प्राणनाथ जी के स्वरूप की पहचान करें और अपने जीवन को सफल बनाएं।